हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में, यानी कि ये पारिस्थितिकी तंत्र को इंग्लिश में कहा जाता है ecosystem. ठीक है, ecosystem, और इस ecosystem को हिंदी में पारितंत्र भी कहते हैं। तो पारिस्थितिकी तंत्र और पारितंत्र दोनों सेम चीज़ है, ठीक है, दोनों एक ही चीज़ है। तो आज के वीडियो में हम लोग पारितंत्र क्या है और पारितंत्र के घटक क्या हैं और पारितंत्र के प्रकार कितने होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में बहुत ही डिटेल्स में जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं। ठीक है, और ये जानकारी आपके एग्जाम के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं और अच्छे तरीके से वीडियो देखिएगा और बहुत ही शांत दिमाग से देखिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले तो बात करेंगे हम लोग पारितंत्र क्या है। देखिए, पारितंत्र वह प्रणाली है या पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है, मैं पारितंत्र बोल रहा हूं तो कंफ्यूज मत होइएगा। पारितंत्र और पारिस्थितिकी तंत्र दोनों सेम चीज़ है, ठीक है। तो पारिस्थितिकी तंत्र वह प्रणाली है जो पर्यावरण और जीवों के परस्पर क्रिया से बनती है। इसमें जीवित और निर्जीव चीज़ों के बीच आपसी क्रिया होती है और पारिस्थितिकी तंत्र में जैविक और अजैविक घटक पोषक चक्र और ऊर्जा प्रवाह के जरिए जुड़े हुए रहते हैं। जैसे हम लोग जैविक जीव, ठीक है, हम लोग जीव हैं और जीव हैं हम लोग तो दूसरे जीव से जुड़े हुए रहते हैं। कैसे? जैसे पेड़ पौधा है, ठीक है, तो खाद्य पदार्थ है, तो पेड़ पेड़ से जो हमें फल प्राप्त होता है और उसको हम खाते हैं और खाते हैं तो उससे हमें ऊर्जा होता है, तो इसी ऊर्जा के जरिए हम लोग दूसरे जीवों से जुड़े हुए रहते हैं। ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र प्रकृति का एक मूलभूत हिस्सा है। ये पृथ्वी के प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखते हैं। ठीक है, मैं आपको अच्छे तरीके से समझाता हूँ। देखिए, पहले इस फोटो को देखिए, ये है पारिस्थितिकी तंत्र। इस पारिस्थितिकी तंत्र में देखिए, इसमें जो है आपका जीव दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, आपको जीव दिख रहा है, पेड़ पौधा है, ठीक है, जितने भी कीड़े मकोड़े हैं जल में हैं, यहाँ पे देखिए बहुत से चीज़ें हैं, कछुआ है। तो जितने भी जीव हैं आपस में मतलब कि एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, ठीक है, एक अपना वातावरण बना लेते हैं, ठीक है, पर्यावरण बना लेते हैं। जैसे ये है जीव, इससे पानी से जुड़ा हुआ है, ठीक है, पानी पीता है तो इससे जुड़ा हुआ है, पत्ती खाता है तो उससे जुड़ा हुआ है, पेड़ पौधों से जुड़ा हुआ है।
अंदर के कीड़े मकोड़े जल में रहने वाले, ये भी आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है, जल से जुड़े हुए हैं। कछुआ जल से जुड़ा हुआ है। तो मतलब कि जितने भी जीव हैं आपस में अपने वातावरण में जुड़े हुए रहते हैं। तो इसी तंत्र को, ठीक है, इसी जाल को पारिस्थितिकी तंत्र कहा जाता है या पारितंत्र कहते हैं, ठीक है। इसमें जीव जंतु शामिल होते हैं, ठीक है, कुछ निर्जीव चीज़ें भी शामिल होती हैं, ठीक है, जैसे मिट्टी हो गया, वायु हो गया, ठीक है, ये सब निर्जीव चीज़ें हैं, तो ये सब भी शामिल इसमें रहते हैं। अभी मैं आपको और बताता हूँ आगे कि पारिस्थितिकी तंत्र में क्या-क्या शामिल रहता है। देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र में शामिल चीज़ें जो हैं जीवित चीज़ें होती हैं। जीवित चीज़ों में जैसे पेड़ पौधे हो गए, जानवर हो गए, बैक्टीरिया हो गए, ये सब चीज़ें शामिल रहती है। और निर्जीव चीज़ों में जैसे मिट्टी, पानी, सूरज की रोशनी, ठीक है, ये सब शामिल रहते हैं। जलवायु भी शामिल रहता है, ठीक है, जैसे वायुमंडल हमारा भी शामिल रहता है, ठीक है, वायुमंडल हो गया। तो सब चीज़ें जितनी भी पृथ्वी पर निर्जीव और जीवित चीज़ें हैं वो सब पारिस्थितिकी तंत्र में शामिल रहते हैं, ठीक है। पारिस्थितिकी तंत्र के कुछ उदाहरण देख लीजिए, जैसे ग्रेटर येलोस्टोन पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है, ये अपने अलग वातावरण के लिए जाना जाता है, ठीक है। लूसर पारिस्थितिकी तंत्र, लॉन्ग लीफ पाइन पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है, तरंग गिरे पारिस्थितिकी तंत्र। तो ये सब जो है एक विशेष चीज़ के लिए अलग जाने जाते हैं, इसलिए कुछ उदाहरण यहाँ पे मैंने बताए हैं आपको। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं पारिस्थितिकी तंत्र में जैविक घटकों को पोषक पद्धति के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। कौन-कौन से भागों में बांटा गया है? तो पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि पारिस्थितिकी तंत्र के घटक कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। घटक, तो इसके घटक होते हैं जैविक चीज़ें। अभी जस्ट मैंने यहाँ पे बताया ना आपको, ये देखिए, ये पारिस्थितिकी तंत्र के घटक ही हैं। जीवित चीज़ें यानी कि जैविक चीज़ें, अजैविक चीज़ें, ठीक है, निर्जीव चीज़ें। तो इसमें पेड़ पौधे, जानवर, बैक्टीरिया, मिट्टी, पानी, सूरज की रोशनी, ये सब सब के सब पारिस्थितिकी तंत्र के घटक हैं, ठीक है। घटक का मतलब होता है कि जो उस काम को करने में सहायता करता है, ठीक है, जो काम को करने में सहायता करता है उसको घटक बोलते हैं। तो अब देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र में जो जैविक घटक हैं, जैविक घटक का मतलब पेड़ पौधे, जीव जंतु, बैक्टीरिया, ठीक है, उन सबको पोषण पद्धति के आधार पर, ठीक है, किसके आधार पर? तो पोषक पद्धति के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है। कौन-कौन? उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। ठीक है, ये तीन चीज़ों में बांटा गया है। ठीक है, तो उत्पादक को इंग्लिश में बोलते हैं प्रोड्यूसर, उपभोक्ता को बोलते हैं कंज्यूमर और अपघटक को बोला जाता है डीकम्पोजर। ठीक है, याद रखिएगा। अब इसको अच्छे से समझिए, खाद्य प्रणाली जो है इसी तरह से काम करती है, खाद्य तंत्र जिसको बोला जाता है, ठीक है, foodchain. ठीक है, आज यहाँ पे ये भी आप समझ लीजिए। देखिए foodchain कैसे काम करता है वो समझिए। पहला तो प्रोड्यूसर है, ठीक है, सबसे पहले प्रोड्यूसर है। प्रोड्यूसर का मतलब होता है उत्पादक, और उत्पादक कौन है? जो स्वयं खाना बनाता है। ठीक है, इस धरती पर जो स्वयं खाना बनाता है, अपने आप से खाना बनाता है, उसको बोलते हैं, मतलब कि अपने आप पर जो निर्भर रहता है उसको बोलते हैं प्रोड्यूसर। ठीक है, या स्वपोषी। तो प्रोड्यूसर हमारा कौन है? पेड़ पौधा है, ठीक है, जो स्वयं खाना बनाता है, किसी की सहायता नहीं लेता है, मतलब कि किसी जीव पर वो निर्भर नहीं रहता है। ठीक है, स्वयं खाना बनाता है, सूर्य के प्रकाश से वायु लेता है, ठीक है, जल से, तो बहुत सारी चीज़ें जो है, ज़मीन से जल लेता है, खनिज लवण लेता है, सूर्य से प्रकाश लेता है, ठीक है, उसके प्रकाश से ऊर्जा, सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा लेता है, और जो है वायुमंडल से हवा लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, तो ये सब चीज़ें मिला करके वो अपना भोजन बनाता है। तो वो स्वयं खाना बनाया, ठीक है, किसी जीव पर मतलब निर्भर नहीं है। ठीक है, तो इसको बोलेंगे उत्पादक। ठीक है, और उत्पादक को खाएगा कौन? मतलब पेड़ पौधे को खाएगा कौन? टिड्डा खाएगा। ठीक है, सिर्फ एक, एक, एक उदाहरण है ये, पेड़ पौधे को बकरी भी खाता है। ठीक है, तो मैं एक उदाहरण से आपको केवल बताना चाहता हूँ। ठीक है, तो पेड़, मान लीजिए कि पेड़ पौधे को खाया टिड्डा, ठीक है, और टिड्डे को खा गया मेंढक। तो टिड्डा जो खाया पहली बार, पेड़ पौधा को पहली बार खाया, तो ये हुआ प्राइमरी कंज्यूमर, मतलब कि प्राथमिक उपभोक्ता। ठीक है, पेड़ पौधा को पहली बार कौन खाया? तो टिड्डा खाया। अब टिड्डा पहली बार खाया तो ये हो गया प्राइमरी कंज्यूमर, मतलब कि प्राथमिक उपभोक्ता। ठीक है, या प्रथम उपभोक्ता। अब टिड्डा को खा गया मेंढक, तो मेंढक को डायरेक्टली ऊर्जा तो नहीं मिला पेड़ पौधा का, ठीक है, क्योंकि पेड़ पौधा का टिड्डा खाया था तो टिड्डा को डायरेक्टली ऊर्जा मिल गया पेड़ पौधा वाला, ठीक है, पत्ती खाया तो उसका ऊर्जा टिड्डा को मिला। अब मेंढक को अगर जो है, मेंढक अगर टिड्डे को खाया तो टिड्डा जो है, टिड्डे का केवल दस परसेंट ऊर्जा इसको मिला मेंढक को, तो ये दूसरा भाग इसको मिला, ठीक है, मतलब कि पहला उपभोक्ता ये हुआ और दूसरा उपभोक्ता हो गया मेंढक, तो इसको बोलेंगे सेकेंडरी कंज्यूमर, मतलब कि द्वितीय उपभोक्ता। अब मेंढक को सांप खा गया, तो सांप खाया तो मेंढक में जो ऊर्जा था वो सांप को मिला, ठीक है, तो ये हो गया टर्शियरी कंज्यूमर, मतलब कि तृतीय उपभोक्ता, ठीक है। यहाँ पे पहला उपभोक्ता टिड्डा हुआ, दूसरा उपभोक्ता मेंढक, क्योंकि मेंढक जो है टिड्डा को खाया और सांप मेंढक को खा गया, तो मतलब सांप हुआ तृतीय उपभोक्ता, मतलब कि तीन चीज़ों को ये जो है, मतलब कि तीसरे नंबर पर ये आया है, ठीक है, उपभोक्ता को जो है उत्पादक को खाने में, ठीक है। और मेंढक अब जो है, सॉरी, अब सांप को खाया बाज, ठीक है, या गिद्ध मान लीजिए, ठीक है, तो बाज खाया ये, तो ये क्या है, ये एक क्वार्टरी कंज्यूमर है। क्वार्टरी कंज्यूमर का मतलब हुआ चतुर्थ उपभोक्ता, ठीक है, तो ये चौथे नंबर पर आया, ठीक है, ईगल है ये, ईगल, ठीक है, गरुड़, गिद्ध जिसको बोलते हैं, तो ये गिद्ध जो है चौथे नंबर पर आ गया, ठीक है। देखिए कैसे, तो एक नंबर पर आया टिड्डा, दूसरे पे आया मेंढक, और तीसरे पे आ गया सांप, और चौथे पे आ गया, चौथे पे आ गया ये गिद्ध, ठीक है। तो गिद्ध जो आया ये चौथे नंबर पर आया, तो ये हुआ चतुर्थ उपभोक्ता, ठीक है। अब देखिए, अब बाज को कौन खाएगा, बाज को तो कोई खा नहीं सकता है, तो बाज जो बेचारा बूढ़ा होकर के मर जाएगा, ठीक है, मर जाएगा, तो इसके शरीर को बैक्टीरिया लोग क्या करेंगे कि खा खा करके या फिर काट काट करके इसको पूरा मिट्टी में मिला देंगे, ठीक है, मिट्टी में मिला देंगे, तो ये हो गया डीकम्पोजर, मतलब कि बैक्टीरिया लोग क्या काम किए, तो डीकम्पोजर का काम किए, ठीक है। डीकम्पो डीकम्पोजर का मतलब होता है अपघटक, अपघटक का, अपघटन क्रिया का मतलब होता है कि उसको तोड़ तोड़ कर, तोड़ तोड़ कर पूरा ख़त्म कर देना, ठीक है। तो बाज के शरीर को ये लोग ख़त्म कर दिए, ठीक है, खा करके ख़त्म किए या तोड़ करके मिट्टी में मिला दिए, ठीक है, मतलब काट काट कर मिट्टी में मिला दिए, तो ये हो गया डीकम्पोजर, ठीक है, डिकम्पोजर में क्या आते हैं तो बैक्टीरिया, ठीक है, और कवक, ठीक है, ये सब चीज़ें आते हैं। अब देखिए यहाँ से फिर शुरुआत हो जाएगा, डिकम्पोजर के बाद फिर शुरुआत हो जाएगा, जो है इसके जितने भी न्यूट्रिएंट्स थे, मतलब जो पोषक तत्व थे वो सब मिट्टी में मिल गए। बाज के जितने भी पोषक तत्व थे कहाँ गए, मिट्टी में मिल गए। ठीक है, मिट्टी में मिले तो फिर से मिट्टी से पौधा बना और फिर से सेम प्रक्रिया वही चलता रहेगा। पौधा को टिड्डा खाएगा, टिड्डा को मेंढक, मेंढक को सांप, सांप को बाज, बाज फिर से जो है मर जाएगा और फिर से यहाँ से पौधा उगेगा, फिर से वही टिड्डा खाएगा। ठीक है, सेम टू सेम। तो इसी को बोलते हैं खाद्य तंत्र या foodchain. ठीक है, foodchain याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो उम्मीद है अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र के प्रकार। देखिए पारिस्थितिकी तंत्र वैसे मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन? स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र और जलीय पारिस्थितिकी तंत्र। मतलब कि जो पारितंत्र स्थल पर पाया जाता है उसको स्थलीय, और जो जल में पाया जाता है उसको जलीय। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पे सिर्फ एक फोटो मैंने लिया है आपको समझाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए स्थल पर आपको क्या क्या चीज़ दिख रहा है, यहाँ पे ये दिख रहा है, ठीक है, भैंस दिख रहा है, कछुआ दिख रहा है, ठीक है, और पेड़ पौधा दिख रहा है, ठीक है, वायुमंडल दिख रहा है, हवा दिख रहा है, पशु पक्षी देखिए पक्षी दिख रहा है, घास दिख रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ों से स्थल पर जो पर्यावरण बनता है उसको बोलते हैं स्थलीय पारितंत्र या स्थलीय पर्यावरण। ठीक है, और जो जल में जीव अपना वातावरण बनाते हैं उसको बोलते हैं जलीय वातावरण या फिर जलीय पारिस्थितिकी तंत्र। ठीक है, जल वाले जीव आपस में एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, ठीक है, और स्थल वाले जीव आपस में एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। तो ऐसे ही दो प्रकार में बांटा गया है पारितंत्र को, जलीय पारितंत्र और स्थलीय पारितंत्र। ठीक है, तो उम्मीद है आपको सब कुछ अच्छे से, बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया है, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तो यही चीज़ें थी और मिलेंगे हम लोग अब नेक्स्ट वीडियो में। कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।